खुशाम दिद दोस्तों नमस्ते सलाम बात करते हैं Eliminator की डीसी वर्सिस सन्राइजर्स हैदराबाद DC की खेंदबाजी होगी है बहुत कमजोर रबाड़ा के चाने से और Sunrisers हैदराबाद तो खतम हो चुकी है लिटररी, वार्नर और बेर स्टॉ के जाने से तो कौन सी टीम जीतेगी ये डिसाइड करेगा जो बंदा ना ही वो संत है ना वो कोई महंत है वो तो भहिया हम सबका लाडला रिशप पन्त है One Man Show, 35 गेंदों में शतक ठोकना के अदम रखने वाला बंदा One Man Show, क्या DC, SRH जो पिछली बार फाइनलिस से उन्हें रगड के CSK से खेलेगी Qualifier 2, ये तो वक्त बताएगा But my, my gut feeling says, रिशप पन्त का दिन होगा है रिशप पन्त का, and DC will beat Sunrisers Hyderabad Qualifier 1 एक one-sided affair रहा जिसमें Mumbai Indians easy league finals में पहुँचके क्या Eliminator भी एक dull affair होगा You never know I'll go with DC, I'll go with Pant Because, दोनो टीमें weak हैं Rabada के एक जाने से bowling week होगी है इनकी पर बल्ले बाजी का है Sunrisers के बाद उसका फाइदा उठाने के लिए At least, इधर गबर हमारे शिखर धवन और रिशप पन्त तो हैं कुछ तो नजार आता है इशान शर्मा और अम्मित मुश्रा ने जलक दिखाई form की जिस जिन से Rabada गए है उस match में तो एक hope जगा है DC के लिए और उड़ती उड़ती जी खबर आ रही है कि ना मुंबई चोथा IPL जीतेगी ना CS के बलकि DC अपना पहला IPL जीतेगी IPL के क्या कहने किसी औरत को कभी कम लगे हैं पहने हुए गहने बस इतना सा खाब है ना चोथी ट्रोफी वाले को भडास का मोती है IPL से ना पहली बार जीतने वाले की तो the thirst is there the hunger is there that's why CSK has been performing so well from the last 12 years this time it lost to Mumbai but it still has a chance and it will reach the final if everything goes accordingly CSK and Mumbai deserves to be in the final only one man Bishop Panth can spoil their party वो करे गाया नहीं ये वक्त बताएगा अपर मैंने प्रेडिक्ट कर रखा है कि Mumbai Indians रोहिच शर्मा अपनी चोथी IPL ट्रोफी उठाएंगे और वो फाइनल में पहुँच गए हैं आमित दत्ता जो कहता है होके रहता है और शक्षी घएखार